दोस्तो नमस्कार जैसा कि आपको पता है आज BABHTC का जो मैटर अपना कोट के अंदर वाद लिस्टेड था परन्तू से सुना नहीं जा सका उसका सिर्फ और सिर्फ एक ही कारण है क्योंकि आज केसे ज्यादा थे 300 case अपने case से पहले उसको सुनना था 300 case हो आपको पता है एक बज़े तक कोट का टाइम होता है एक बज़े तक सब कुछ नहीं सुना जा सकता और अरजेंट का भी हवाला दिया था लेकिन जजज साब ने सुविकार नहीं कहा क्योंकि अरजेंट तो सभी case हो सकते हैं तो बात ये है फिर भी हमारे एड़ोकेट पैनल के दुआरे ये अच्छा प्रयास किया गया कि इसे जल्द ही 20 तारीक को लिश्टेट करवाया और वो भी अरली स्टेज के अंदर आप देख सकते हो कौज लिश्ट के अंदर यानि 20 तारीक को अपना मैटर ये पहले सुना जाएगा और 13 से जो 20 तारीक है यानि कि 7 दिन के अंदर कोट भी दोस्तों 3 दिन ही खुलेगा और इन 3 दिनों के अंदर कुछ विशेश केस ही सुने जाएंगे तो 20 तारीक के लिए आप थोड़ा धहरिया बनाये रखें जो कुछ होगा वो अच्छा होगा सच का साथ देता है भगवान दोस्तों ऐसी बात नहीं है और हमारी टीम आप ये मस समझा करो कि हमारी टीम कुछ नहीं करी दोस्तों 4-5 दिन लगतार लगे हुए हैं हम लगतार एडवोकेट सरसे बातचीत हमारी चल रही थी और 19 अगस्ते ही हम तो लगतार ध्यान दे रहे हैं बताओ क्या करें अगस्त को भी अप्लिकेशन लगाई तीन तारीक को देख लो तूरंत लिस्टेड हो गया तीन तारीक को रैस्पोंस अपना अच्छा था उसके ब सुनें इसमें यहार है वास नहीं चलता है अगर एसमें हमारे होत चलता तो अज हारे हमाचल वालों को इतने कुछ यह क्याक ही तो सबyuले हमाचल अब अभी भी एड़ोकेट सरसे बात के तब आप से बोल रहे हैं कि ऐसा और 20 तारी को शैद हो सके वहां तक जवाब भी सम्मिशन भी पेस हो जाएगा 12 सरकार की तरफ से और हमारी एड़ोकेट जो टीम है वो तो तैयार है यानि कि जब भी जवाब आएगा ना तुरंत पहर भी तरक वी तरक चालो जाएंगे यह नहीं कि हमारी एड़ोकेट सरद्वारा लिया जाएगा टाइम की आज सम्मिशन यह आया तो हम इसका रिप्लाई थोड़ा आपको बाद में देंगे ऐसा कुछ नहीं हमारी एड़ोकेट टीम है वो हैंट टू हैंट आर्गुमेंट रखन तो धन्यवाद